सपने में हनमान जी को देखना अपने आप में एक अद्भुत जमतकार है जो यही सिर्दे करता है कि आपके उपर हनमान जी की विशेश कृपा है सपने में हनमान जी की मुर्ती देखना या फिर हनमान जी की फोटो देखने का अर्थ होता है कि हनमान जी की विशेश क्रिपा तो है ही है साथ ही आपकी चुबी मेनो कामना है वो भी अवश्य पूर्ण होगी हनमान जी के अलग-अलग रूप होते हैं और उन अलग-अलग रूपों का भी अपके सपनों का अलग-अलग असर भी दिखाई देता है तो आपके सारे संकट किस तरह से दूर होने वाले हैं और उसका क्या क्या मतलब होने वाला है आईए हम इस से जुरी भी जानकारी को देखते हैं हेलो दोस्तो तर्टी वाइन सोल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले साथ ही नोटिफिकेशन बिल्कुल जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले हम लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक ततकाली पहुंसके सपने में यदि आपने हनमान जी की पंच मुखी मूर्थी देखी है तो इसका अर्थ है कि आपकी जो भी परिशाने वो दूर होगी आपने यदि किसी से कर्ज लिया है तो आपको उस कर्ज से वी बहुत जल्द मुक्ती मिलने वाली है दोस्तो सपने में हनमान जी का यदि आपने मंदिर देखा है तो ये इस बात का सूचक है कि आपने हनमान जी से जो भी मननत मांगी थी वो अभी तक पूरी नहीं की है आपको स्चेग्र ही उस मननत को पूरा करने के आवे सकता है वहीं आपने सपने में हनमान जी को गदा के साथ देखा है तो इसका मतलब है कि हनमान जी आपके साथ है पूरे आत्मिस्वास के साथ आप अपने काड़े को करे और वो काड़े आपका जरूर पूरा होगा दोस्तों ये आपने ऐसा देखा है कि सपने में आप ऐसा देख रहे हैं कि हनमान जी लेटे हुए है तो इसका अर्थ है कि आपकी या आपके परिवार के किसी सदस्ट की लंबे से मई से चली आ रही पीमारी ठीक उने वाली है सपने में हनमान जी को मुश्कुराते वे देखने का अर्थ यह होता है कि आपकी कोई भी मनोकामना जो है वो बहुत जल्द बूरी होने वाली है या फिर ऐसा कि सपने में आपने बाल हनमान जी को देखा है तो भी आपका इससे अर्थ यही निकलता है कि आपके घर में बहुत जल्द खुजिया आने वाली है हम सभी रोज पूजा प्रातना करते हैं लेकिन वहीं यदि पूजा प्रातना आपने सपने में ऐसा देखा है कि आप हनमान जी की पूजा कर रहे हैं तो इसका अर्थ है कि आप वेस्तता के कारण भगवान जी की पूजा करने का समय नहीं निकाल पा रहे हैं हनमान जी आपको यही सुचित करना चाहते हैं भगवान जी को भी आपको धर्म कर्म में मन लगाने के लिए प्रेडित कर रहे हैं यदि आपने ऐसा देखा है कि हनमान जी को लड़ते वे देखा है या फिर गदा द्वारा किसी को प्रहार करते वे देखा है तो इसका अर्थ है कि आप सत्रों पर बहुत जल्द विजय प्राप्त करेंगे सपने में यदि आपने हन्मान जी को उड़ते वे देखा है तो इसका अर्थ होता है कि आप उन्नती के सिखर पर पहुँचने वाले हैं और आपको हर कारी में सफलता मिलेगी यदि आपने निद्रा की अवस्था में राम दर्वार देखा है तो ये बहुत हिसूम मना जाता है सपने में राम दर्वार देखने का अर्थ होता है कि आपको आपके जिवन में सुख समरिदी शांती मिलने वाली है आप जो भी नया काम करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी दोस्तो सपने में हनमान जी को देखना हर तरह से सूख होता है सबसे बड़ी बात तो यह है कि हनमान जी अगर आपके सपनों में आ रहे हैं यही बहुत बड़ी बात है इसकारत है कि आप एक पुन्यात्मा है और हनमान जी आप से बहुत यदिक प्रशन है आपके मदद के लिए हमीशा आपके साथ है दोस्तो मुझे उम्मीद है अच कि यह जानकारी आप सभी को बहुत ही पसंद आई होंगी